तो guys we have come so far. हमने देखा था कल के वीडियो में JSX और कंपोनेंट्स। आज हम देखने वाले हैं क्या,
ये क्या बात, ये क्या बात करता है यार।
तो आज हम देखने वाले हैं Props Drilling. Props Drilling कुछ नया का टॉपिक है, ठीक है, देख लेते हैं। Okay, first of all app dot J S के अंदर आऊँगा मैं, ओके, यहाँ पे मैं सब हटा दूँगा, देखो, ठीक है, ये सिर्फ एक कंपोनेंट रखूँगा। बेसिकली आपको पता है react फ्रेगमेंट्स है, उसके अंदर मेरा कंपोनेंट रैप हो रहा है। और अगर मैं इसको कुछ ऐसा करता हूँ npm run dev, सो मुझे मेरा कंपोनेंट के अंदर जो भी डेटा है कंपोनेंट के अंदर वो मुझे पेज पे दिखेगा। That's it, सब नॉर्मल है। कल के वीडियो में इतना बताया था मैंने। अरे यार हाँ, यहाँ पे सी डी करके आ, कौन सा माय फर्स्ट ऐप, ठीक है, गलती गलती हो जाती है भाई, ठीक है। फिर N P M run dev करूँगा तो मेरा काम हो जाएगा, मेरा पेज चालू हो जाएगा। मैं यहाँ पे क्रोम भी ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ओपन किया मैंने और यहाँ पे आके और इसका क्या लोकल होस्ट 5137 5173 वो ओपन करूँगा। हाँ हाँ ठीक है, देखो कंपोनेंट वन वो भाई छोटा समझा, ठीक है, कल बनाया था। अब क्या बात करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मुझे लिखना है यहाँ पे तुम्हारा रोल नंबर, आ, तुम्हारा, तुम्हारा नाम, नाम आ, राज है, ठीक है, ठीक है, दैट्स इट, इतना ओके। अब ठीक है, ये लिखा मेरा कंपोनेंट वहाँ पे। अब थोड़ा देखो, अब मैं क्या चाहता हूँ कि मेरे ऐप में ना मेरा नाम है, मेरा ये जो मेन ऐप है उसके अंदर मेरा ई कोर्स है, ओके कोर्स है, वहाँ पे मैं दूंगा कि एक कोर्स को मैं कमेंट कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे नाम दे रहा था first name is equal to Rajpal वाली, ठीक नाम दिया मैंने। अब मैं चाहता हूँ मेरे जो पेरेंट के अंदर, मेरे जो ऐप डॉट जे एस के अंदर जो ये नाम है ना, वो मेरे कंपोनेंट के ये नाम से रिप्लेस हो जाए, समझे कुछ। फॉर एग्जाम्पल अगर आ, मैं कुछ ऐसा करना चाहता हूँ कि मेरा ये नाम समझो राज पडवल है, तो मैं चाहता हूँ कि कंपोनेंट वन के अंदर जो राज है, राज बराबर ना, तुम्हारा नाम राज है, तो राज की जगह पर राज पडवल आ जाए। इस सिचुएशन से कैसे डील कर सकते हैं? प्रॉपर्टी से। कैसे? हमें इस कंपोनेंट को ये नाम पास करना होगा और इस कंपोनेंट के अंदर ये नाम गेट करना होगा। अब वो कैसे करेंगे? सिंपल है, देखो कैसे। पहला बात, मुझे क्या पास करना है? नाम। तो मैं आऊँगा यहाँ पे और उसको बोलूँगा मुझे क्या करना है, नेम। आप इस इक्वल टू ब्रैकेट में नेम, ठीक है, मतलब बेसिकली एक की वैल्यू पेयर आप समझ सकते हो। मैंने बेसिकली इसको एट्रीब्यूटिंग बना दिया, आप ऐसे भी समझ सकते हो। दैट इज की मैंने इसको प्रॉपर्टी पास कर दी है नेम करके और उसकी वैल्यू कर दी है ये नेम, ओके ओके।
और अगर मैं यहाँ पे करूँगा कुछ ऐसे तो आप देखोगे कुछ नहीं होगा, ऐसे करूँगा, ठीक है, और आप देखो कुछ नहीं हुआ। क्यों कुछ नहीं हुआ? Props के वजह से। मैं कंपोनेंट से डेटा गेट कर रहा हूँ। अब मैं अगर मेरा वेरिएबल अगर यहाँ पे होता कुछ ऐसे constant name is equal to coder twenty nine, तो डेफिनेटली, डेफिनेटली आप बोलोगे कि देखो Coder29 आ गया। बट इस टाइम पे मैं जो डेटा है मैं कहाँ से गेट कर रहा हूँ? मेरे पेरेंट से गेट कर रहा हूँ। Okay, app dot J S X है, sorry app dot J S X है, उसके अंदर आपने कंपोनेंट बनाया है। Okay, so name is equal to name किया मैंने, तो मुझे यहाँ पे गेट करना पड़ेगा। तो मैं कैसे करूँगा, यहाँ पे ना अपना एरो फंक्शन, उसके अंदर मैं बोलूँगा Props, ओके, और यहाँ पे क्या बोलूँगा, नेम की जगह पे मैं बोलूँगा props dot name. O M G भाइयों, देखा आपने यहाँ पे मेरा नाम आ गया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे मेरा नाम ये कुछ ऐसा करता हूँ, मेरा नाम कुछ Coder29 करता हूँ, Coder29 आ गया डायनामिकली, मतलब अभी मेरा जो ऐप में जो नाम है वो वहाँ पे पहुँच गया। दैट्स इट. कैसे लगा आपको? अमेजिंग है कि नहीं? ठीक, चलो यार बड़े डेटा से भी डील करते हैं थोड़ा बेसिक। अब क्या करेंगे, अब इससे इसका मेथड, मेथड वे नहीं है मुझे, अगर Props डॉट वगैरह नहीं लिखना, बिकॉज अगर आपका मल्टीपल डेटा है, ओके मल्टीपल डेटा है, तो क्या Props डॉट Props डॉट करूँ मैं सब जगह पे? नहीं, इसका एक ईजी वे भी है। तो भाई बताओ ना वो, अरे ये चीज़ समझ गई क्या आपको? तो वो बताता हूँ। सो बेसिकली वैसे सिचुएशन में जहाँ पे मुझे Props डॉट यूज़ नहीं करना पड़ेगा, वहाँ पे ना हम क्या कर सकते हैं, एरे डिस्ट्रक्चरिंग कर सकते हैं। एरे डिस्ट्रक्चरिंग यहाँ पे, ठीक है, दिखा रहा हूँ। सिर्फ Props की जगह पे जाओ और ऐसा करो, डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ। अब मैं डिस्ट्रक्चर क्या कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, नेम को डिस्ट्रक्चर कर रहा हूँ। ओके, सो वहाँ पे लाऊँगा नेम। ओके, अब यहाँ पे अगर मैंने सिर्फ नेम लिखा ना, नेम आ गया भाई। देखो यहाँ पे अगर मैं वापस से यहाँ पे आ, आके कुछ आ, ये करूँ, आ रहा है भाई, आ रहा है। देखा कितना कितना ईजी है। Now let's let let us think about कुछ बड़ा डेटा है। ओके, कुछ बड़ा डेटा है, फॉर एग्जांपल एक एरे है। So const const name is equal to, sorry एक काम कर देता, फ्रूट, ऐसा कुछ बनाते, fruit array is equal to this. Okay, अब डेटा के साथ डील करते हैं, एक्चुअल डेटा आप समझो। ओके, या फिर एक काम करते हैं, कॉन्स्ट ब्लॉक्स करते हैं। ओके, ब्लॉक्स करते हैं, कॉन्स्ट ब्लॉक्स। ओके, मेरा ब्लॉक्स है रियल, रियल टाइम जो भी देखेंगे। अब मेरा एरे है, उसके अंदर में मल्टीपल ब्लॉक्स है, कुछ ऐसे, समझा। एरे के अंदर में मल्टीपल ऑब्जेक्ट है, इसका क्या है, आईडी है, हाँ मैं देना चाहूँगा आईडी इज इक्वल टू वन, ठीक है, ID is equal to one देना चाहूँगा। टाइटल, टाइटल सिर्फ देखो, टाइटल क्या देना चाहूँगा मैं, वेलकम Welcome to react JS, react JS, okay. चलो इतना हो गया, टाइटल हो गया और डिस्क्रिप्शन की मुझे ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलो अ, अब मैं क्या करूँगा, इसको रेप्लिकेट करूँगा, कुछ कॉमा डालूंगा, बिकॉज ये देखो मेरा एक एरे है, उसके अंदर मेरे मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स है। देखो ये ऐसा, और तीन बार रेप्लिकेट किया, इसको दूंगा आईडी टू, इसको दूंगा आईडी थ्री, और यहाँ पे बोलूँगा मैं वेलकम टू reactjs, यहाँ पे बोलूँगा welcome to next, next next JS, और यहाँ पे बोलूँगा मैं पाइथन, पाइथन। चलो आगे बढ़े। अब मुझे अभी क्या, क्या, क्या पास करना पड़ेगा आप बोलो। मैं अभी ये नेम को हटा देता हूँ, यहाँ पे मुझे नेम नहीं पास करना। हाँ मैं मल्टीपल पास करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा नेम है, ओके नेम है, तो मैं कुछ ऐसे भी कर सकता हूँ कि नेम छोड़ो, इनफैक्ट नेम रख, देख कमेंट किया मैंने बेसिकली इसको। अभी कोर्स, कोर्स और वो नहीं होता, ओके। अब मेरा कोर्स और ब्लॉग्स है वो अनकमेंट है। सो मैं ना मेरे पैर, मेरा जो कंपोनेंट है उसके अंदर मैं नेम भी देना चाहता हूँ ऐप में से, और कोर्स मतलब ब्लॉग्स भी देना चाहता हूँ और कोर्स का नाम भी देना चाहता हूँ। मैं क्या करूँगा, मैं बोलूँगा यहाँ पे कुछ ऐसे, मेरा बाय डिफॉल्ट ऐसे रहेगा। पहले मैं क्या देना चाहता हूँ कोर्स, या फिर मैं ब्लॉग्स भी दे सकता हूँ आपकी मर्जी। तो मैं पहले ब्लॉग्स दे देता हूँ आपके लिए, ठीक है। Blogs is equal to blogs, okay. और क्या बोलना चाहूँगा, that is course is equal to bracket, parenthesis, ये करली ब्रैकेट के अंदर कोर्स, ठीक है। अब मुझे यहाँ से क्या करना है, मैं आपको बोला था Props से यूज़ कर सकते हो, ओके। Props से आप ट्राई करो। अब देखो मैं क्या बोलूँगा यहाँ पे, मुझे डिस्ट्रक्चर करना है, ओके। क्या नेम और क्या था, ब्लॉग्स था, ब्लॉग्स, ब्लॉग्स लेना है, ओके। देखते हैं बराबर, ओके। ब्लॉग्स और कोर्स है, ओके ठीक है। ब्लॉग्स और कोर्स है, ब्लॉग्स और course, C O U R S U two, ठीक है। सो अभी हम कुछ, अ, अच्छा काम करते हैं, दैट इज, अ, रिटर्न करेंगे, ओके। अब मैं यहाँ पे ना थोड़ा सा एच वन यूज़ करता हूँ। एच वन के अंदर मैं डालूंगा, अ, course, course is equal to, या फिर मैं डायरेक्टली यहाँ पे ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। इसका मतलब क्या, मैं यहाँ पे Javascript यूज़ करूँगा। जस्ट ध्यान दो कि अगर आपको जब भी Javascript यूज़ करना है तो आपको, आपको HTML के अंदर जब भी Javascript यूज़ करना है तो आपको यहाँ पे कुछ ऐसा ब्रेसेस देना पड़ेगा, है ना, उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा। और यहाँ पे अगर मैं Javascript लिख रहा हूँ तो नहीं, उसका कोई ज़रूरत नहीं है, बिकॉज वो टोटली Javascript का पूरा Javascript ही बना हुआ है ना, तो उसका ज़रूरत नहीं। सिर्फ अगर ये रिटर्न के बाद ये इसके अंदर जब भी आप लिख रहे हो ना, तो आपको याद रखना है कि आपको ये पेरेंट, ये जो है ना, आ, क्या बोलते हो उसको, करली ब्रेसेस, वो ऐड करने। अब मैं यहाँ पे क्या दे रहा हूँ, कोर्स। जैसे मैं यहाँ पे कोर्स दूंगा, सिंपल वन कोर्स आ गया, दैट्स इट, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर मैं एक डिव बनाऊंगा, फिर डिव बनाऊंगा, अब मैं क्या चाहता हूँ कि लाइन बाय लाइन ना वहाँ पे आ जाए। अभी मैंने ब्लॉक्स है, ब्लॉक्स है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। अगर मैंने ऐसा ब्लॉक्स किया तो देखो क्या आता है, कुछ आया, कुछ आया क्या? नहीं आया। क्यों? क्योंकि ब्लॉक्स एक एरे है, शायद मुझे कंसोल पे वार्निंग भी देगा वो। देखो क्या लिखा है इसने, देखो objects are not valid as a React child, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ये ऐसा नहीं करना हो, मुझे इसको डील करने का अलग वे है। अब ब्लॉक्स मेरा एक एरे है तो मैं उसको मैप करूँगा बेसिकली। मैप फंक्शन पता है ना, अगर आपको नहीं पता तो ये वीडियो देख लो, ओके, यहाँ पे, यहाँ पे वीडियो देख लो। और तो मैं सिंपली यहाँ पे मुझे Javascript यूज़ करना है डिव के अंदर, मैं बोलूँगा ब्लॉक्स डॉट मैप, ओके, कुछ ऐसा फंक्शन बनाया। अब मैं मैप क्या करना चाहता हूँ, ठीक है, अगर आपको पता नहीं है ब्लॉक्स का ये मैप का फंक्शन, तो देखो ब्लॉक्स है बराबर, मेरे ब्लॉक्स है टोटल, ब्लॉक्स है डॉट मैप करो ब्लॉक्स को, और फिर ये ना कॉल बैक फंक्शन रिटर्न करता है कुछ ऐसे कॉल बैक फंक्शन, ठीक है। अब मैं क्या मैप करना चाहता हूँ, मैं ब्लॉक्स के अंदर ब्लॉक मैप करना चाहता हूँ, बिकॉज यहाँ पे देखो ये मेरे, ये पूरा ब्लॉक्स का एरे है बराबर, उसके अंदर क्या है, ईच एंड एवरी ब्लॉक है, okay, each and every block है। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, ब्लॉक्स के अंदर ब्लॉक मैप करना चाहता हूँ। वो कैसे करूँगा, मैं ब्लॉक यहाँ पे लिखूंगा, ओके, ब्लॉक्स ब्लॉक, यहाँ पे मैं क्या ऐसे लिख सकता हूँ, हाँ कर लिख सकते हो, ठीक है। आगे देखते हैं, ब्लॉक्स किया मैं, ब्लॉक किया। अब मैं यहाँ पे रिटर्न करना चाहूँगा क्या, एच थ्री बेसिक में ऐसा करो एंड देन एच थ्री कर दो, और मैं क्या करना चाहूँगा ब्लॉग कुछ ऐसे, हाँ रिटर्न करना चाहूँगा, मैं बोलूँगा ब्लॉग डॉट टाइटल। क्या रिटर्न होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मैंने ये सिर्फ नॉर्मल टेक्स्ट दिया है। देखो तीन बार ब्लॉक और डॉट टाइटल यूज हुआ, क्योंकि मेरे लूप में पूरे ब्लॉग, मेरे ब्लॉग कितने टोटल, एक दो तीन है बराबर कि नहीं, इसलिए तीन बार देखो वो प्रिंट हुआ। क्या प्रिंट हुआ? ब्लॉग डॉट टाइटल। ऐसा क्यों प्रिंट हुआ? बिकॉज भाई मैंने सिर्फ ये टेक्स्ट की तरह डाला है, तो ये एज अ टेक्स्ट इसको ट्रीट कर रहा है। बट मैंने आपको बताया था कि अगर आपको Javascript यूज़ करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा ये, क्या करना है मुझे, ब्लॉक्स डॉट टाइटल, ठीक है। अगर मैं ऐसा कर रहा हूँ, ठीक है, अरे क्या डाला था मैंने ब्लॉग, अब अच्छा ब्लॉग डॉट टाइटल है, ब्लॉग्स डॉट टाइटल नहीं है, blog dot title. Welcome to React JS, welcome to Next JS and welcome to Python. कैसा लगा आपको, है कि नहीं?
अब ये सिर्फ मैं कंपोनेंट ए के नहीं, कंपोनेंट बी के साथ भी कर सकता हूँ, कंपोनेंट सी के साथ भी कर सकता हूँ। मुझे सिर्फ ऐसा पास करना है, मुझे कंपोनेंट में आके इतना सब रायता वापस से फैलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ उससे लेना है डेटा। ओके, एक, एक रिकैप करते हैं, दैट इज़ कैसे करना है। ओके, देख कंपोनेंट बनाया और मुझे समझो कोर्स वेरिएबल पास करना। ओके, अब मैं क्या बोलूँगा basically course is equal to course. Okay, मैंने यहाँ पे दे दिया, उसको प्रॉपर्टी दे दिया, कंपोनेंट वन तुम्हारी एक प्रॉपर्टी है course is equal to course, and component one के अंदर आएंगे और कोर्स को जो वैल्यू दी वो गेट करेंगे। बेसिकली क्या है, यहाँ पे आप Props कर सकते हो और then props dot props dot करो। ये सबसे अच्छा वे क्या है कि आपको यहाँ पे डिस्ट्रक्चर करना है एंड देन डायरेक्टली वो नाम कॉल कर देना है। ओके, ठीक है। अब हमने ये क्यों रायता फैलाया, बिकॉज ब्लॉग्स जो है मेरा एरे है, आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा ब्लॉग्स है वो एरे है। सो एरे से डील करने के लिए हमें एरे का मेथड तो यूज़ ही करना पड़ेगा ना, नहीं तो वार्निंग दिया था, पेज भी लोड नहीं हो रहा था। ठीक है, कैसा लगा वीडियो आपको नीचे कमेंट में ज़रूर बताना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और लाइक दे देना। ठीक है, बाय बाय।